आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। पैसों की जब जरूरत लगती है और हमारा बैंक अकाउंट खाली होता है, कोई देने वाला आसपास नहीं होता, यदि उस समय पर हमारे पास क्रेडिट कार्ड है तो हम क्रेडिट कार्ड से सीधा बैंक में बैलेंस ट्रांसफर कर सकते हैं और इस पर आपको कोई चार्ज भी नहीं देना पड़ेगा। लेकिन ये कैसे होगा? बहुत सारे एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएंगे, लेकिन कुछ रिजेक्ट कर देते हैं और कुछ आपके बैलेंस को फंसा के रखते हैं। कोई दिक्कत हो जाती है, आपका जो बैलेंस है वो थर्ड पार्टी ऐप्स में फंसा का फंसा रह जाता है। इसीलिए काफी कम एप्लीकेशन क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की फैसिलिटी देते हैं और बहुत सारे जो देते हैं वो आपसे बहुत ज्यादा चार्ज लेते हैं और उनकी कोई विश्वसनीयता भी नहीं रहती। आज मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जो बहुत ही सालों से चल रहा है और बहुत ही पुराना ऐप्स है, मूवी क्विक। ये एप्लीकेशन है और इसको हम खोल लेंगे। यहां से आप किसी भी कंपनी के क्रेडिट कार्ड से आप बैलेंस अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं या सीधे किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स आपके पास होनी चाहिए, क्रेडिट कार्ड आपका होना चाहिए, ओटीपी आएगा और वहां से डिटेल्स सेंड होगी। कैसे करते हैं चलिए मैं करके बताता हूं। जब भी आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो कुछ इस तरह का दिखाई देगा। अगर आपने केवाईसी कर रखी है, नहीं कर रखी तो भी क्रेडिट कार्ड से बैलेंस बैंक में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो यहां पर क्या करना है, आपको सीधे वॉलेट to bank ट्रांसफर एक ऑप्शन दिया गया है जो किसी भी एप्लीकेशन में ज्यादातर में नहीं दिया गया है। तो यहां पर वॉलेट to bank ट्रांसफर का सीधा एप्लीकेशन दिया गया है जिससे इंस्टेंट रियल टाइम में तुरंत ही आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। तो यहां पर हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। इससे आप क्या-क्या कर सकते हैं, यहां पर कुछ जानकारियां दी गई हैं। Transfer money from credit card to bank account, और कोई सा भी क्रेडिट कार्ड हो, वीजा का हो, मास्टर हो, कैसा भी हो, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं ईएमआई देने में, हाउस रेंट देने में, शॉपिंग करने में, मनी ट्रांसफर करने में, सप्लायर को पेमेंट देने में, बिल पेमेंट करने पे और बहुत कुछ इस पेमेंट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। डायरेक्ट आप इसको किसी भी रिटेलर्स के, दुकानदार के अकाउंट में भी भेज सकते हैं। आपको करना क्या है, ट्रांसफर नाउ पर क्लिक करेंगे। ट्रांसफर नाउ पर जब हम क्लिक करेंगे तो बहुत ही कम ये पेमेंट आपको यहां पर सुविधा देता है, लेकिन बहुत ही मिनिमम सा चार्ज आपका लगेगा। अब यहां पर बैंक अकाउंट मेरा है, मुझे अगर इसमें भेजना है तो यहां पर मैं क्लिक करूंगा, या कोई भी नया बैंक अकाउंट आप यहां पर डाल सकते हैं। कोई भी यहां पर बैंक अकाउंट डाल सकते हैं जिसको भी आपको पैसे भेजने हैं, और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप यूपीआई आईडी पर भेजना चाहते हैं क्रेडिट कार्ड से बैलेंस तुरंत ही, तो यूपीआई आईडी पर क्लिक कर लीजिए। मुझे यहां पर बैंक में भेजना है तो मैं बैंक पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आपके सामने दिखाई देगा। यहां पर आपको 2 लाख रुपए, जितना भी आपको भेजना है, 2 लाख, बीस हजार, दो हजार, जो भी भेजना है आप यहाँ पर भेज सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर नौ हजार रुपए भेजेंगे। नौ हजार रुपए भेजेंगे तो यहाँ पर जो फीस है, क्योंकि आज ही मैंने नौ हजार रुपए भेजा है और मैं दोबारा से भेज, भेजूंगा जो कि मेरी लिमिट नहीं है, तो मुझे एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे। जब मैंने सुबह भेजा था तो मेरा करीब दो सौ सवा दो सौ रुपए लगा था। तो यहां पर और तुरंत ही आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो यहां पर इतना चार्ज है, मैं दोबारा से आपको दिखा रहा हूं इसके लिए, क्योंकि दोबारा मैं भेजूंगा नहीं, लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूं कि किस तरह से भेजना है। यहां पर क्लिक कर देंगे, आपको एक ओटीपी आएगा। यहां पर जब क्लिक करेंगे तो आपको क्रेडिट कार्ड का जो डिटेल है वो भरनी पड़ेगी। मैं दिखाने के लिए आपको ये कर रहा हूं। तो ये देखिए क्रेडिट कार्ड की जो डिटेल है कुछ इस तरह से यहां पर भरनी है। यहां पर देखिए क्रेडिट कार्ड की डिटेल है और यहां पर मैंने डिटेल डाल रखी है। अगर आपको किसी दूसरे क्रेडिट कार्ड का भरना है तो आप यहां पर न्यू डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का नंबर डाल सकते हैं। वो डालने के बाद आपको प्रोसेस पर, जैसे मैंने यहां पर डाल दिया, तो यहां पर मुझे पे पर क्लिक करना है, ओटीपी आएगा, ओटीपी को डाल देना और तुरंत ही मेरे अकाउंट में मैसेज आ जाएगा सक्सेसफुली का। अब मैंने कैसे भेजा है मैं आपको हिस्ट्री में जाके दिखाता हूं। तो यहां पर ये देखिए हिस्ट्री है और हिस्ट्री में क्या है, मैंने देखिए नौ हजार रुपए भेजे हैं तो नौ हजार पर मेरा एक सौ छह रुपए लगा है, केवल एक सौ छह रुपए। और मेरी जो डेली की लिमिट आज दस हजार की है, तो मैं दोबारा से आपको नौ हजार रुपए दिखा रहा हूं, इसलिए तीन सौ पचपन रुपए दिखा रहा है। अगर मैं दोबारा भेजता हूं तो मुझे एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। तो अगर मैं कल दोबारा भेजूंगा नौ हजार रुपए, तो कल की जो मैं दस हजार की लिमिट रहेगी तो मुझे फिर से एक सौ छह रुपए देने पड़ेंगे। तो यहां पर एक सौ छह रुपए मैंने पेमेंट किया है और मनी जो रिसीव्ड हो गया है मेरे बैंक अकाउंट में, जो कि मुझे मैसेज भी आ गया। मैं आपको मैसेज भी दिखा देता हूं। यहां पर देखिए, यहां पर आप मैसेज में देख, यहां पर आप देख रहे हैं कि अमाउंट आ गया है जो मेरे बैंक अकाउंट में है, वो मैसेज मुझे यहां पर आ गया। इस तरह से आप मोबीक्विक का इस्तेमाल करके किसी को भी बैलेंस ट्रांसफर कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड से, और ये इलीगल नहीं है बिल्कुल, और आपको थोड़ा बहुत चार्ज देना पड़ेगा। किसी दूसरे ऐप से तो ये हजार गुना अच्छा है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।